तो फाइनली यार देख लिया है मैंने अल्लाह वेंकट, ओ सॉरी गलती हो गई, Shehzada का trailer.
सॉरी सॉरी गलती हो गई, गलती हो गई।
एंड इस मूवी के मेकर से मैं एक ही सवाल पूछना चाहता हूं,
और तुम्हारा क्या कंट्रीब्यूशन है इसमें?
इस trailer को देख करके बिल्कुल क्लियरली समझ में आ जा रहा है कि ये जो मूवी आने वाली है Shehzada, ये scene by scene, frame by frame, line by line copied है ओरिजिनल वाली मूवी से। तो भाई मुझे एक रीजन तुम लोग दो कि क्यों मैं वो ओरिजिनल वाली मूवी जो फ्री में इंटरनेट पर अवेलेबल है उसको छोड़ करके ये रीमेक देखने जाऊंगा भाई ढाई तीन सौ रुपये खर्च करके। भाई एक जो नॉर्मल ऑडियंस है ना भाई, इस तरह की बेवकूफ़ी कभी भी नहीं करने वाली है। मैं बताता हूँ क्यों ये मूवी हंड्रेड परसेंट फ्लॉप होने वाली है, लेकिन उसके पहले बात कर लेते हैं कि ये trailer कैसा है। तो देखो trailer जो है ना ओवरऑल अच्छा लग रहा है, इसमें जो भी चीजें दिखाई गई हैं वो देख करके अच्छा लग रहा है, फील गुड वाली फीलिंग आ रही है। एंड इसमें जो डायलॉग्स वगैरह सुनने को मिलते हैं हम लोग को वो काफी ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। जैसे कि वो एक डायलॉग था, जब बात फैमिली की हो
जब बात फैमिली पे आए तो डिस्कशन नहीं करते, एक्शन करते हैं।
और वो वाला भी अच्छा था, ये राजा मौली की कार है क्या, सूट पहन करके इंग्लिश बोलने का अलग ही मजा है, एक्शन के बीच में स्टोरी जाननी है, तो ये सारी चीजें जो है ना अच्छी लग रही है। trailer को देख करके भाई ये लग रहा है कि हाँ भाई कुछ है, अच्छा है। लेकिन भाई एक बात बता दूं मैं, एक एक डायलॉग कॉपीड है ओरिजिनल वाली मूवी से। इवन जो राजा मौली वाला डायलॉग है ना भाई वो तक कॉपीड है। तो भाई कुछ भी इन लोगों ने अपने साइड से एक्स्ट्रा नहीं किया है, जो ऑलरेडी हुआ है same by same copy paste कर दिया इन लोगों ने। इसके अलावा बात कर ले एक्शन सीन्स की, तो भाई एक्शन सीन्स trailer में अच्छे देखने को मिल रहे हैं। मतलब जो भी शॉट्स वगैरह दिखाए गए हैं थोड़ा बहुत उसको देख करके लग रहा है कि हाँ भाई ठीक ठाक एक्शन देखने को आपको मिल जाएगा। एंड मैं सच बता रहा हूँ, जब ये मूवी अनाउंस हुई थी ना तो मेरे दिमाग में सबसे पहला थॉट यही आया था कि बाकी सारी चीजों को साइड में रखो, एक्शन कर पाएंगे क्या kartik aryan allu arjun के लेवल का। एंड यार मानना पड़ेगा kartik aryan में दम तो है, उन्होंने ठीक ठाक एक्शन कर लिया है। अब कंपैरिजन करना मैं सही नहीं समझता हूं, लेकिन अच्छा एक्शन देखने को मिल रहा है इसमें, ये एक अच्छी बात है। बट यार सेम चीज यहाँ पर भी लागू होती है, scene by scene, frame by frame copied है। इसके अलावा बात कर ले गानों की, तो देखो गाने अच्छे हैं, मतलब आप ऐसे एकदम बेस्ट वाले गाने नहीं कर सकते हो क्योंकि ओरिजिनल मूवी के जो गाने थे वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे, तो वो ऐसे लेवल के गाने तो नहीं है, लेकिन गाने इसमें अच्छे देखने को मिल रहे हैं, थोड़ा मतलब से फील गुड वाली वाइब्स आ रही हैं। और छोड़ो यार, इन सारी चीजों के बावजूद भी ये मूवी एक बहुत ही अच्छी रीमेक कहलाती अगर kartik aryan इस मूवी में kartik aryan रहते तो। भाई पूरे trailer को देख करके समझ में आ रहा है कि पूरी मूवी में वो allu arjun बनने की कोशिश कर रहे हैं और यहीं पर ये मूवी पूरी तरह से मात खा जाती है। मतलब वो अपने खुद के रोल को प्ले कर रहे होते हैं, जैसे उन्होंने भूल भुलैया टू मूवी में किया था, वो अक्षय कुमार के कॉपी नहीं कर रहे थे, वो अपने आप कर रहे थे। अभी विक्रम वेधा मूवी आई थी, उसमें भी वो जो कैरेक्टर्स थे वो लोग खुद को प्ले कर रहे थे, अपने आप को प्ले कर रहे थे, उस मूवी के एक्टर्स की कॉपी करने की कोशिश नहीं कर रहे थे। अभी दृश्यम टू का एग्जांपल परफेक्ट बैठता है उस वाले सिचुएशन में, लेकिन यहां पर जो है ना बिल्कुल लग रहा है कि भाई allu arjun को टोटली कॉपी करने की कोशिश की गई है और भाई ये चीज ना बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। तो चलो अब फाइनल हम लोग बात कर लेते हैं trailer कैसे। देखो trailer अच्छा है, आपको देख करके मजा आएगा, मूवी भी आप इंजॉय करोगे, लेकिन तब जब आपने इसकी ओरिजिनल मूवी नहीं देखी हुई है। एंड मैंने पोल डाला था, मैक्सिमम लोगों ने ओरिजिनल मूवी देखी हुई है, तो भाई वैसे केस में इसको दोबारा देखना Not worth it. तो चलो हम लोग बात कर लेते हैं कि क्यों ये मूवी जो है ना एकदम प्रॉपर फ्लॉप होने वाली है। तो चलो देखो 2022 में ना 15-16 रीमेक्स रिलीज हुई थी एंड उसमें से एक अगर दृश्यम टू को छोड़ दिया जाए तो भाई सारी की सारी रीमेक्स फ्लॉप हो गई। तो भाई रीजन क्या निकल के आता है, देखो दृश्यम टू का जो ओरिजिनल वर्जन था ना, जो तमिल वाला तेलुगु वाला जो भी था, उसको हिंदी में डब नहीं किया गया था, लेकिन जितनी भी बाकी तेरह चौदह मूवीज थी ऑलरेडी हिंदी में डब्ड थी, तो वो सारी फ्लॉप हो गई। और कुछ वैसा ही होगा इस मूवी के साथ भी, क्योंकि इसका भी जो ओरिजिनल मूवी है वो हिंदी में डब है और अवेलेबल है इंटरनेट पर एचडी क्वालिटी में, तो भाई लोग उसको देख लेंगे ना, क्यों जाकर के थिएटर में पैसे बर्बाद करेंगे इसको। तो बस यही था यार मेरा ओपिनियन, आपको कैसा लगा trailer, मेरा review कैसा लगा, सब कुछ कमेंट करके बताना। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।